सब व्याधियों का नाश कैसे करें? एक बहुत ही सुंदर श्लोक है। गुच्छ प्रविच्छन्ना प्रयोक्ता जयुयाद्विज एवं मृत्युंजयो होम सर्वव्याधि विनाशन। अब इस मंत्र का अर्थ समझिए। गुरुज को खंड खंड करके उसे दूध में भिगो करके अग्नि में होम करे तो इस होम को मृत्युंजय होम कहते हैं। और यह आपके घर की या आपके जीवन की सभी व्याधियों का नाश करने की शक्ति रखती है। अब सबसे पहले गुरुच है क्या? गुरुच का अर्थ होता है गिलोय। आपने गिलोय का नाम सुना होगा, बाबा रामदेव उसकी बहुत एडवर्टाइजमेंट करते हैं क्योंकि ये बहुत बड़ी औषधि है। और वैसे भी वो औषधि है, अगर औषधि से आप होम करेंगे तो उससे आपको लाभ मिलना ही मिलना है। तो ध्यान रखें कि अगर आपको अपनी व्याधियों का नाश करना है, आप जिन भी इष्ट का आह्वान करते हैं या उनकी पूजा करते हैं, जैसे दुर्गा है, ओम दुम दुर्गाय नमः, हनुमान जी है, ओम श्री हनुमते नमः, आप उनको सच्चे दिल से याद करें, उनकी 10 माला जप करें कम से कम। उसके पश्चात आप गिलोय को खंड खंड अर्थात गिलोय के टुकड़े ले छोटे छोटे और उसे दूध में भिगो करके अग्नि में उससे होम करें तो ये मृत्युंजय होम हो जाता है। और इसमें इतनी शक्ति होती है कि आपकी सभी बीमारियों का नाश कर देता है। और सिर्फ बीमारियों का ही नाश नहीं करता है, ये तंत्र मंत्र यंत्र जैसी कई तरह की मुश्किलों और बाधाओं को भी दूर करता है। गिलोय और दूध के होम से ग्रह बाधा भी समाप्त हो सकती है। तो 10 माला जप के पश्चात एक माला होम आप गिलोय या गुरच और दूध से करें, तब इससे विशेष लाभ मिलता है। आप चाहे तो साथ में थोड़ी बहुत हवन सामग्री भी मिला सकते हैं आपकी आवश्यकता अनुसार, लेकिन हाँ, दूध इतना ना हो कि अग्नि बुझ जाए, तो इस बात का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। जब भी आप हवन करें तो अग्नि ना बुझने पाए, तो दूध केवल इतनी मात्रा में हो कि वो मिक्स रहे, that's it. आप चाहे तो साथ में देसी घी भी डालें, वो भी लाभकारी रहेगा। इससे आपकी सभी व्याधियों का नाश हो जाएगा।